So hello guys, welcome to my channel. We are going to talk about today Honda Mini Super Monkey King Bike. देखने की अगर मैं बात करूँ भाई इस बाइक की, तो ये बाइक ना बड़ी काफ़ी यूनिक सी टाइप की बाइक है, एकदम मतलब छोटी सी एंड काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी टाइप की सी बाइक लगती है। और अगर मैं इसके फ्रंट की बात करूँ तो this bike comes with circular LED front headlight with DRLs and LED tail lamp. मतलब भाई जो इसका ये फ्रंट का हिसाब किताब दे रखा है ना, डीआरएल दे रखे हैं इसमें, हेडलाइट, टेल लैम्प्स एलईडी मिलने वाले हैं इसके अंदर, तो मतलब बहुत ही अच्छा एक ऑप्शन मिलने वाला है। और इसके अंदर एक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ मिलने वाली है कि this bike comes with integrated side indicators on the rear view mirrors. इसके अंदर ये चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी मिलने वाली है। हम फ्रंट टायर की बात करें तो इसमें आपको भाई 12 इंचेस का ट्यूबलेस अलॉय टायर एमआरएफ का मिलने वाला है। और जो इसका फ्रंट की बात करें तो इसमें आपको भाई front has a 220 mm metal disc brake and has USD upside down telescopic fork suspension मिलने वाला है। जो इसका फ्रंट का सस्पेंशन रहने वाला है, इतनी सारी डिटेल्स मैंने दे दी हैं आपको, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग चीज़ें मिलने वाली हैं। और अगर मैं रियर टायर की बात करूं तो वो भी आपको 12 इंचेस का अलॉय व्हील ट्यूबलेस एमआरएफ का टायर मिलने वाला है। और अगर मैं उसके सस्पेंशन की बात करूं तो भाई इसमें आपको spring loaded adjustable hydraulic suspension मिलने वाला है रियर वाला आपको। और अगर हम इसके ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो इसमें फ्रंट फ्रंट का ब्रेक टाइप जो मिलने वाला है आपको, इसमें सिंगल 220 का एम एम हाइड्रोलिक डिस्क मिलने वाला है, जैसे कि मैंने आपको बताया। और रियर में आपको 190 एम एम का हाइड्रोलिक डिस्क मिलने वाला है विद ड्यूल चैनल ABS। तो भाई ये डिटेल्स तो मैंने आपको दे दी। अब चलते हैं थोड़ी सी बात कर लेते हैं हम इसके इंजन के बारे में। भाई ये जो बाइक है 125 सीसी की मिलने वाली है, मतलब इसमें 124.9 सीसी का engine air cooled single cylinder four stroke मिलने वाला है। और इसकी मैक्सिमम पावर की बात करूं मैं आप, अगर आपसे, तो भाई 7000 आरपीएम पे 9.3 बीएचपी का ये पावर मैक्सिमम निकाल के देगी। और अगर मैं इसके टॉर्क की बात करूं तो 5250 आरपीएम पे ये आपको 11 एनएम का टॉर्क निकाल के देगी। टॉप स्पीड 104 मिलने वाली है इसमें आपको। और भाई जो इसका स्ट्रोक सिस्टम होने वाला है fully electric four speed gear box मिलने वाले हैं। और इसके अगर मैं फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करूँ तो इसमें आपको 5.6 लीटर का टैंक मिलने वाला है। एंड इस बाइक के हम लेंथ की बात करते हैं अगर, तो इसमें भाई आपको 1710 एम एम की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करते हैं 755 एम एम की विड्थ मिल जाती है। और हाइट भी इसमें अच्छी खासी मिलती है 1029 एम एम की, मतलब दस उनतीस की एम एम आपको इसमें हाइट मिलने वाली है। और अगर इस बाइक का हम ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस होने वाला है 160 एम एम का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलने वाला है, जो कि बहुत ही अच्छा है। और कमाल की बात भाई ये होने वाली है, इसमें आपको 67 पर लीटर का माइलेज मिलने वाला है। मतलब ये बाइक आपको सड़सठ किलोमीटर का एवरेज निकाल के देने वाली है। फ्रंट टायर इसमें आपको 120 80 12 का मिलने वाला है और रियर टायर इसमें आपको 130 80 12 का मिलने वाला है। मैं आप मुझे ज़रूर बताना। और भाई एक बात और बता दूँ, इसकी एक्स शोरूम प्राइस दो लाख पैंतालीस हज़ार रुपये रहने वाली है। दो लाख पैंतालीस हज़ार रुपये इसकी एक्स शोरूम प्राइस है।